प्यारे बच्चों, गौर से सुनो। सकीना और फुरकान रोज़ के मुकाबले में जल्दी जाग गए। वालिदैन की मदद के बगैर ही तैयार होकर स्कूल जाने की जल्दी करने लगे। अम्मी ने पूछा, सकीना आज स्कूल जाने के लिए इतनी जल्दी क्यों कर रही हो? सकीना ने कहा, आज हमारे फूलबन प्राइमरी स्कूल की सालगिरह है। आज वहाँ हमें खाने की चीज़ें भी मिलेंगी। कल ही हमने अपनी क्लास की सफाई की है। क्लास की सफाई और सजावट का मुकाबला है। मुझे अपना स्कूल बहुत अच्छा लगता है। अब्बा ने कहा, फुरकान, हमारे ज़माने में तो ऐसा कुछ नहीं होता था। फुरकान ने कहा, अब्बा जान, मेरी सालगिरह की तरह ही ये स्कूल की सालगिरह है। हमारा स्कूल खेल और मुख्तलिफ मुकाबले में भी हमेशा आगे ही रहता है। हमारे स्कूल में तकरीरी मुकाबले होते हैं, खेलों के मुकाबले होते हैं। अब्बा जान, प्रोजेक्ट मुकम्मल करना, पिकनिक पर जाना, सकाफती जलसों में हिस्सा लेना मुझे बहुत अच्छा लगता है। बच्चों, तुम्हारे गांव का स्कूल कब कायम हुआ? जी हाँ बच्चों, हर स्कूल के कायम होने का दिन मुख्तलिफ होता है। इसे स्कूल का यौम तासीस कहते हैं। बच्चों, तुम्हारे स्कूल का यौम तासीस किस तरह मनाया जाता है? इसे अपने लफ्ज़ों में बयान करने की कोशिश करो। बच्चों, तुम्हें अपने स्कूल की कौन सी बातें पसंद है? ये भी अपने लफ्ज़ों में बयान करने की कोशिश करो। बच्चों, क्या तुम्हें मालूम है हमारे भारत में किसी ज़माने में तलबा इल्म हासिल करने के लिए अपने उस्ताद के घर जाया करते थे। चंद बरसों तक वहाँ रहकर वो तालीम हासिल करते थे। इसके बाद के ज़माने में गांव में एक उस्ताद और अलग अलग उम्र के तलबा जमा होकर उस्ताद से तालीम हासिल करते थे। तलबा ज़मीन पर अल्फाज और हिंदसे लिख कर सीखते। उस ज़माने में लड़कियों की तालीम का रिवाज ना था। तालीम का मौजूदा तरीका अंग्रेज़ों ने शुरू किया। इसके बाद महात्मा फुले और क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले ने पूना में लड़कियों की तालीम की इब्तिदा की। इनके साथ इस अमल में फ़ातिमा शेख भी शामिल थी और इनके भाई उस्मान शेख ने अपना घर इस मकसद के लिए महात्मा फुले को वक्फ़ कर दिया था। प्यारे बच्चों, अब हम ये देखेंगे कि स्कूली निज़ाम में तब्दीली कैसे आई। बच्चों, पहले छोटी छोटी बस्तियों में स्कूल हुआ करते थे। किसी दरख्त के नीचे या सायादार जगह पर तलबा जमा होकर हो जाते। एक ही उस्ताद अलग अलग उम्र के तलबा को तालीम दिया करता। इसमें पहाड़े, जमा, तफरीक, ज़र्ब, हरूफ की पहचान, हिसाब शामिल हुआ करते थे। अंग्रेज़ भारत आए तो उन्होंने तालीम का वो तरीका शुरू किया जो आज भी जारी है। हमारे मुल्क के लोगों की समझ में ये बात आ गई थी कि तालीम के बगैर तरक्की करना मुमकिन ही नहीं है। इसीलिए उन्होंने अपने बच्चों को स्कूल भेजने में पहल की। इसी से मौजूदा स्कूल वजूद में आए।